हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज आपके सामने number Analogy के लेटेस्ट SSC GD में आए हुए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इनके पैटर्न को आपको ध्यान में रखना है, जो भी इसमें पैटर्न यूज हुआ है आपको क्या करना है, पहले खुद से सॉल्व करने हैं ये क्वेश्चन सारे, उसके बाद ही सॉल्यूशन देखना है और आपको बताना है कि आपने छः में से कितने क्वेश्चन सही किए। ये एक भैया ने मुझे भेजे थे, बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए थे और काफ़ी सारे आसान थे और जो मैंने प्रीवियस पहले करवाए हुए हैं उसी पैटर्न पर थे, ये भी उन्हीं में से वही पैटर्न है, लेकिन आपको ये पैटर्न को ध्यान में रखना है। एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, आप सभी ये क्वेश्चन करें जो भी देख रहे हैं पहले खुद से, और मैं यहाँ पे आपको ये बता रहा हूँ कि अभी आपको ज़्यादा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, अभी आपको फोकस करना है। आप मॉक लगाइए, आप कुछ रिवाइज करिए, उसमें फोकस करें। अभी आपको कोई भी वीडियो, जैसे आपने कहा कि आपका मिसिंग नंबर टॉपिक वीक है, तो आप ये मत करना कि मिसिंग नंबर की प्लेलिस्ट लेके आपने सारे वीडियोस देखना स्टार्ट कर दें, उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। अभी वो होते हैं जब आपका एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन आता है, उस समय से अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो तब के लिए फ़ायदेमंद रहते हैं। अभी आप वो करने बैठोगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि काफ़ी सारे मैसेज मुझे आए थे कि अगर मैं ये टॉपिक के सारे वीडियोज़ कर लूँ, अब मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है मिसिंग नंबर की, उसमें आपको 20 से 21 वीडियोज़ मिल जाएंगी। उतनी वीडियोज़ अगर आप करोगे आपको अभी कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो प्रैक्टिस के लिए होते हैं, ठीक है। और प्रैक्टिस के लिए वो भी जिन्होंने कोई प्रीवियस ईयर बुक करी हुई है पहले, उन्हें ये करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो वही कंटेंट उसमें है, उसका सॉल्यूशन है। अगर आपने कोई भी बुक करी हुई है जहाँ से आपने बहुत सारे क्वेश्चन मिसिंग नंबर के करे हैं, number Analogy के करे हैं, कोडिंग डिकोडिंग के करे हैं, तो आपको वो करने की अलग से ज़रूरत नहीं है। आपने वो करा है तो वो भी वही है, वही कंटेंट है जो आपका टीसीएस ने पूछा हुआ है। तो ये मैं आपको बता दूं, काफ़ी कमेंट ऐसे भी आए थे कि मैंने ये बुक कर ली है तो मुझे वो वीडियोस देखने की ज़रूरत है या नहीं है, तो मैं उन्हें बता दूं उन्हें नहीं है, क्योंकि वो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। और एक और बात, जैसे आपने किसी भी टीचर से पढ़ा है तो आपको फिर से यहाँ आके वही वीडियोस देखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने number Analogy पहले ही पढ़ा हुआ है, किसी टीचर से मिसिंग नंबर पढ़ा हुआ है, तो फिर से आपको यहाँ अगर वीडियोज़ देखी फिर इनको पढ़ने से अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। तो अपने आप पे विश्वास रखें, जहाँ से भी आपने पढ़ा है तो आपको ऐसे एक टीचर के बाद दूसरे टीचर के भी वही वीडियोस, तीसरे टीचर के पास भी वही वीडियोस, सब वीडियोस देखने की ज़रूरत नहीं है। कहीं से भी आपने पढ़ा है उसी पे विश्वास रखें और अपनी प्रैक्टिस करें। तो अभी प्रैक्टिस पे आप प्रैक्टिस और रिवीजन अभी कर सकते हैं आप, जैसे जीएस का आप रिवीजन कर सकते हैं, वोकैब आप रिवीजन कर सकते हैं, इसी पे ध्यान देना है। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आप यहाँ पे देखेंगे, आप देखो 320 का 4 के साथ जो संबंध है, 40 का 2 के साथ, 17 15 का आपको यहाँ पे बताना है। आप देखोगे अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ, मैं इसे सॉल्व करने की कोशिश करूँगा, 40 से 2 कैसे आया। अब यहाँ पे आप देखोगे भी 320 से आपका 4 है, ये जो नंबर है 320 काफ़ी बड़ा है, तो इस नंबर पे जाने के लिए मुझे क्या करना होगा, मल्टीप्लाई करके मैं जा सकता हूँ। और आपको ध्यान रखना है स्क्वायर क्यूब का भी। अब आपको डायरेक्ट स्क्वायर क्यूब दिया नहीं होगा, आपको सोचना पड़ेगा। अब देखो अगर मैं यहाँ से 4 से 320 जाता हूँ तो मैं कैसे जा सकता हूँ, दो से चालीस कैसे जा सकता हूँ। अगर मैं यहाँ पर दो का क्यूब करूँ, ठीक है, दो का क्यूब करूँ, दो का क्यूब करूँ कितना होता है, आठ होता है। इसे मैं पाँच से मल्टीप्लाई कर दूँ तो मुझे क्या मिल जाएगा, चालीस मिल जाएगा। सेम मैं यहाँ पे करूँगा चार का क्यूब, यही पैटर्न होना चाहिए। चार का क्यूब, चार का क्यूब कितना होता है, चौंसठ। चौंसठ को पाँच से मल्टीप्लाई करूँगा, छः पंचे तीस, पाँच चक्को बीस, तो मुझे तीन सौ बीस मिल जाएगा। तो आप देखो दोनों में सेम पैटर्न है, तो सेम अगर आप यहाँ पे कहें ये आपका ए रेशियो बी है, तो आप ये बोल सकते हैं बी का क्यूब इंटू फाइव कर रहे हैं तो हमें क्या मिल जा रहा है, ए मिल जा रहा है। तो यही पैटर्न आप यहाँ पे लगा दें। तो यहाँ पे आप एक्स मान सकते हैं, एक्स का आप यहाँ पे क्यूब करेंगे, ठीक है, एक्स का आप एक्स मान लें या फिर ऑप्शन से भी आप जा सकते हैं। यहाँ पे आपने माना एक्स है तो आप कहोगे एक्स का क्यूब करना है, इसे पाँच से मल्टीप्लाई करना है तो मुझे क्या मिल रहा है, सत्रह पंद्रह मिल रहा है। इसे आप यहाँ पे एक्स का क्यूब, इसे आप यहाँ डिवाइड करेंगे तो आप देखोगे पाँच दिया पंद्रह, यहाँ पे दो, पाँच दिया पंद्रह दो, और यहाँ पे पाँच चक्को बीस और पाँच दिया पंद्रह, तीन सौ तैंतालीस आ गया। तीन सौ तैंतालीस किसका क्यूब होता है, एक्स की वैल्यू यहाँ पे कितनी आ जाएगी, सात आ जाएगी। तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, आपका सेकेंड ऑप्शन सेवन हो जाएगा। समझ में आ गया क्या पैटर्न है, इस तरीके के पैटर्न भी आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे देखें, खुद से करें। यहाँ पे एटीन है, चार है, छत्तीस है, सोलह है। अब आप देखो यहाँ पे चार है, यहाँ पे सोलह है, ये नंबर देख के आपको समझना है स्क्वायर क्यूब, ठीक है, स्क्वायर क्यूब ये चार है, ये सोलह है। अगर मेरे पास कम समय होगा मैं इतना ही देखूंगा तो मैं यहाँ पे नौ कर लूँगा, क्योंकि यहाँ पे एक ही आपका स्क्वायर जो है नौ है। अब मुझे ये देखना है कि मैं अट्ठारह से चार में कैसे आऊँ, छत्तीस से सोलह में कैसे आऊँ, या सत्ताईस से कैसे आऊँ, यार मैं चार से अट्ठारह में कैसे जाऊँ, ये भी मैं देख सकता हूँ। एक तो ये है अगर मुझे चार चाहिए तो मैं कैसे जा सकता हूँ। अगर मैं एटीन को यहाँ पर नौ से डिवाइड कर दूँ तो मुझे दो मिलेगा, उसका स्क्वायर कर दूँ तो मुझे चार मिल जाएगा। सेम पैटर्न मैं यहाँ पे लगाऊंगा, छत्तीस को मैं नौ से डिवाइड करूँ तो चार मिलेगा, इसका स्क्वायर करूँ तो सोलह मिलेगा। सत्ताईस को मैं नौ से डिवाइड करूँगा तीन मिलेगा और इसका स्क्वायर करूँगा तो मुझे नौ मिल जाएगा। ऐसे आप बोल सकते हैं, या आप चार से अट्ठारह भी जा सकते हैं। आप ये बोल सकते हैं कि मैं चार का अंडर रूट करूँ, इसे नौ से मल्टीप्लाई कर दूँ तो मुझे एटीन मिल जाएगा। इसी प्रकार मैं सोलह का अंडर रूट करूँ चार और इसे नौ से मल्टीप्लाई करूँ तो मुझे छत्तीस मिल जाएगा। ठीक है, वही बात है। तो यहाँ पे आपका नौ का आप अंडर रूट करेंगे और इसे नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो सत्ताईस मिल जाएगा। ऐसे भी आप बोल सकते हैं। ठीक है, जैसे आपको लगे आप ये बोल लें, ये नौ दूनी अट्ठारह है तो ये दो का स्क्वायर है। ठीक है, इसी प्रकार ये नौ चक्को छत्तीस है तो ये चार का स्क्वायर है, नौ तिया सत्ताईस है तो ये आपका तीन का स्क्वायर है। ये सारी बातें एक ही हैं, एक ही तरीके से बस घुमा फिरा के कहने की बात है, अलग अलग तरीके से आप सोच सकते हैं। तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, थर्ड ऑप्शन होगा नाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, यहाँ पे आप देखेंगे नौ है, इलेवन है, ट्वेंटी नाइन है, ट्वेंटी वन है, थर्टी सेवन है। आप एक चीज़ देखिए यहाँ पे जो सारे हैं ये ऑड नंबर है, ठीक है, नौ बी, ग्यारह बी, उनतीस बी, इक्कीस बी, सैंतीस, और ऑप्शन में भी एक ही है पच्चीस, तो इसका आंसर पच्चीस हो सकता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके दो ऑप्शन होते हैं और ये आपका वहाँ पे फॉलो नहीं करेगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे पैटर्न भी आपका है, जो पैटर्न है वो मैं आपको बता रहा हूँ। या तो आप यहाँ से इलेवन से नाइन पे पहुँच जाइए, इक्कीस से उनतीस पे, और यहाँ से सैंतीस पे, या आप नौ से इलेवन में भी पहुँच सकते हैं। अब नौ से इलेवन पे आप कैसे पहुँच सकते हैं या ग्यारह से नौ पे कैसे पहुँच सकते हैं, ये आपको देखना है। नौ से इलेवन पे जाना है, एक तो ये है, अगर मैं यहाँ पे नौ पे तेरह ऐड कर दूँ तो नौ पे तेरह ऐड किया तो मुझे कितना मिला, तो आप कहेंगे यहाँ पे बाईस मिल गया। बाईस का मैं हाफ करूँगा तो मुझे इलेवन मिल जाएगा। और यहाँ पे आप देखोगे सेम पैटर्न उनतीस पे मैंने तेरह ऐड किया तो मुझे कितना मिलेगा, उनतीस एक तीस बयालीस, बयालीस का मैंने हाफ किया तो मुझे इक्कीस मिल गया। ठीक है, पैटर्न क्या है, ए रेशियो बी है, तो ए पे मैंने थर्टीन ऐड किया और उसका हाफ मैंने किया तो मुझे क्या मिल जा रहा है, बी मिल जा रहा है। तो सेम पैटर्न यहाँ पे आ जाएगा। सैंतीस पे मैं तेरह ऐड करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा, आपका फिफ्टी मिलेगा। फिफ्टी का हाफ मैं करूँगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, ट्वेंटी फाइव मिल जाएगा। या कई लोग ऐसे भी सोच सकते हैं, उन्होंने यहाँ से यहाँ गए तो वो कहेंगे कि ग्यारह का डबल किया, ग्यारह दूनी बाईस, इसमें से मैंने तेरह माइनस कर दिया तो मुझे कितना मिला, नौ मिल गया। सेम आप देखोगे इक्कीस दूनी बयालीस, वही बात है, बस सोचने वाले ऐसे भी सोच सकते हैं। बयालीस, बयालीस में से मैंने तेरह माइनस कर दिया तो उनतीस मिल गया। और x की जगह आप समझो x इंटू टू है, इसमें से तेरह माइनस किया तो मुझे सैंतीस मिलना चाहिए। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी फाइव आ जाएगी, जो कि फोर्थ ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चार का दो सौ पचास है, पाँच का आपको बताना है, छः का बारह सौ नब्बे है। अब देख के ही आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि बड़ी संख्या है तो कहीं ना कहीं आपको क्या करना होगा, मल्टीप्लाई करना होगा, या मल्टीप्लाई करना होगा, या आपको स्क्वायर क्यूब पावर चार भी आप जा सकते हो। देखो यहाँ पे आप देखोगे दो सौ पचास देख के यहाँ पे, यहाँ चार है, यहाँ दो सौ पचास है। अब मुझे पता है कि दो सौ पचास के नज़दीक जो होता है चार की पावर चार जो होता है वो दो सौ छप्पन होता है। चार की पावर चार दो सौ छप्पन होता है, इसमें से मैं छः माइनस कर दूँ तो मुझे कितना मिल जाएगा, दो सौ पचास मिल जाएगा। इसी प्रकार अगर छः की पावर चार करता हूँ तो छः की पावर छः दो सौ सोलह होता है, छः दूनी बारह और सोलह छः छियानबे, तो छः की पावर चार जो होता है वो बारह सौ छियानबे होता है। सेम यहाँ से छः माइनस करूँगा तो मुझे कितना मिल जाएगा, बारह सौ नब्बे मिल जाएगा। तो सेम पैटर्न यहाँ भी लगा लो, फाइव की पावर फोर आपका कितना होगा, छः सौ पच्चीस होगा। इसमें से छः माइनस करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, छः सौ उन्नीस, जो कि आपका ऑप्शन है थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसे करो, चार का छियानबे है, तेरह का आपको बताना है, नौ का आपका एक सौ इकसठ है। तो यहाँ पे देखो क्या पैटर्न होगा, चार से छियानबे जाना है तो स्क्वायर करके देख सकते हो, ये पैटर्न भी आपको ध्यान में रखना है। यहाँ आप देखोगे अगर मैं चार का स्क्वायर करता हूँ सोलह और इसमें मैं अस्सी जोड़ देता हूँ तो मुझे नाइन्टी सिक्स मिलता है। सेम यहाँ भी करूँगा मैं, नौ का स्क्वायर करूँगा इक्यासी, इक्यासी में अस्सी जोड़ता हूँ तो आप देखोगे एक सौ इकसठ मिल जाता है। तो सेम मैं यहाँ भी करूँगा, तेरह का स्क्वायर करूँगा, तेरह का स्क्वायर में अस्सी जोड़ूंगा तो आप देखोगे वन सिक्सटी नाइन प्लस अस्सी यहाँ पे ऐड करूँगा तो नौ, सोलह और आठ चौबीस, दो सौ उनपचास इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, इसे देखें कैसे आप करेंगे।
यहाँ देखें 20 से 2 है, 42 से 4 है, 72 से आपको बताना है क्या आएगा। अब कैसे आप जा सकते हो, आप यहाँ पे बोल सकते हो 20 और 2, ठीक है। इसे आप देखो, ये आपका क्या है, चार पंचे बीस है, चार पंचे बीस है, और 2 चाहिए तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ ये 4 में से 2 माइनस कर दिया तो 2 मिल जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार इस वाले में देखूँगा, ये आपका छः सत्ते बयालीस है, ठीक है, और यहाँ पे मुझे 4 चाहिए तो छः माइनस दो करूँगा तो 4 मिल जाएगा। तो सेम यहाँ पे क्या होगा, ठीक है, 4 और 5, 4 के बाद 5 नंबर है, 6 के बाद 7, तो यहाँ पे आठ नंबर बहत्तर होता है, और यहाँ पे 8 में से 2 माइनस करूँगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, 6। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन 6 हो जाएगा। ऐसे आप बोल सकते हो, या इसी का रिवर्स भी आप बोल सकते हो, आप ये भी बोल सकते हो। और क्या हो सकता है इसमें, 2 से आपको 20 में जाना है तो 4 पंचे 20 है, वही आप बोल दोगे 2 में मैंने 2 ऐड कर दिया तो मुझे 4 मिला और उसे मैंने 5 से मल्टीप्लाई कर दिया 20 मिल गया। इसी प्रकार 4 में मैंने 2 ऐड किया तो 6 आया, 6 को मैंने उससे एक ज़्यादा नंबर से 7 से मल्टीप्लाई कर दिया, छः सत्ते बयालीस मिल गया। सेम यहाँ पे एक्स मान लोगे, यहाँ पे अगर 6 होता, 6 में आप 2 जोड़ते 8 होता, 8 को 9 से मल्टीप्लाई करते 72 हो जाता है। ऐसे भी आप बोल सकते हो, जैसे आपको बोलना वो आपकी मर्जी है, ठीक है। तो आप खुद से करोगे तो इसमें और कोई भी लॉजिक हो सकता है, क्योंकि इतने लोग देखते हैं, सब अपने माइंड से सोचते हैं, तो बस तरीके आपके अलग-अलग हो सकते हैं। आंसर जो है इसका आपका फर्स्ट ऑप्शन है 6 है। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो आपके अच्छे थे, तो आपको इनको रिवाइज करना है, ध्यान में रखना है, इन पैटर्न को आपको ध्यान में रखना है, इनमें से ही कोई पैटर्न आपका आगे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इस वीडियो को समाप्त करते हैं। फिर से बता दूं, आपको ज़्यादा वीडियोस देखने की अभी ज़रूरत नहीं है, इतना समय आपके पास नहीं है। अभी आप रिवाइज़ करें, रिवाइज़ पे ध्यान रखें। कुछ टॉपिक जैसे हैं आपके मिसिंग नंबर, इनके कुछ पैटर्न आपके पास है, आपने नोट किए हैं तो उन्हें आप ध्यान में रख लें। बाकी आपने और भी जो सब्जेक्ट है उन्हें भी पढ़ना है, उन्हें भी आप रिवाइज करते चलें।